हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका CPCT and MP exam में। तो चलिए आज के जो हमारे क्वेश्चंस हैं वो हम आज के क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो कल की आपको क्लास कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए। तो हम पढ़ते हैं आज का क्वेश्चन। कोई कोड जिसका प्रभाव आमतौर पर हानिकारक होता है, जैसे कि सिस्टम को बिगाड़ना या डेटा को मिटा देना, क्या कहलाता है? ऑप्शन पढ़ेंगे, वायरस, बग, एरर या एक्सेप्शन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? वायरस। वायरस ऐसा कोई कोड जो आमतौर पर हानिकारक होता है, जैसे कोई सिस्टम बिगाड़ देना, उसको डेटा को मिटा देना, ये सभी काम हमारे वायरस के होते हैं। चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों को एक जानकारी देना चाहता हूँ। हमारी विधानसभा सचिवालय भर्ती की computer की क्लास अभी चल रही है, तो आप उनको भी अटेंड करिएगा। और साथ ही साथ जो स्टूडेंट CPCT दे रहे हैं तो वो भी हमारे इस चैनल के माध्यम से CPCT की क्लास ले सकते हैं। ये computer की क्लास है। आपके जो CPCT में बावन नंबर का computer पूछा जाता है, उसमें से आपके एक भी क्वेश्चन इसमें से बाहर नहीं जाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल, जो हमारी क्लास है चैनल पर, उनको शेयर करिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो व्यक्ति नए आए हुए हैं वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी जो क्लास सही समय पर आपको प्राप्त होती जाए। तो चलते हैं हम अपने अगले नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं कि आईटी सर्टिफिकेशन के संदर्भ में सीसीएनए का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन पढ़ेंगे, Cisco certified network administration, Cisco certified news associate और Cisco certified network associate, Cisco certified news assistant. तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिस्को सर्टिफाइड नेटवर्क एसोसिएट। चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा computer सिस्टम का एक महत्वपूर्ण सुरक्षा चक्र है? तो ऑप्शन पढ़ते हैं हम अपने, ऑपरेटिंग सिस्टम का नियमित परिवर्तन, computer सिस्टम की नियमित साफ सफाई, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को नियमित तौर पर अपडेट करना, computer सिस्टम से इमेज और वीडियो को नियमित तौर पर डिलीट करना। तो इसका हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को नियमित तौर पर अपडेट करते रहना। चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं हम अपना कि इंफॉर्मेशन सुरक्षा के संबंध में पीआईएन का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन पढ़ेंगे, personal identification number, public identification number, protected identification number, personal identification name. तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या कि personal identification number PIN का पूरा नाम होता है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि निम्नलिखित में से कौन माइक्रोसॉफ्ट विंडोज स्टार्टअप प्रोसेस की समस्याओं का निवारण करने वाली सिस्टम यूटिलिटी है?
तो R E G edit, M S configuration, C M D और कैल्क। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा कौन सा? एम एस कॉन्फ़िगरेशन। ये माइक्रोसॉफ्ट विंडोज स्टार्टअप प्रोसेस की समस्याओं का निवारण करने वाली सिस्टम यूटिलिटी होती है कौन सी? एम एस कॉन्फ़िगरेशन। चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें स्टेटमेंट दिए गए हैं जिनको ये बताना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो पढ़ते हैं हम अपने स्टेटमेंट को। Window R E G edit command का प्रयोग कमांड विंडो पाने के लिए किया जाता है। फायरवॉल किसी नेटवर्क या सिस्टम को अनधिकृत प्रवेश से सुरक्षित रखती है। तो बताइएगा दोस्तों कौन सही है कौन गलत है। तो जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट है और सेकंड ऑप्शन गलत है। तो आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट सही सेकंड गलत। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक या अधिक फाइल या डायरेक्टरी को उनके वास्तविक आकार से छोटे आकार में रखती है? ऑप्शन पढ़ेंगे document file, portable file, encrypted file या कंप्रेस्ड फाइल। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा कौन? कंप्रेस्ड फाइल। क्या होता है कि एक या एक से अधिक फाइल या डायरेक्टरी को उनके वास्तविक आकार से छोटा करके जिप फाइल में, कंप्रेस्ड फाइल में ये परिवर्तित कर देती है, उसको बोलते हैं हम कंप्रेस्ड फाइल। चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें भी स्टेटमेंट दिए गए हैं। एक फोल्डर अन्य फोल्डरों को स्टोर कर सकता है, एक फोल्डर फाइलों और फोल्डर दोनों को स्टोर कर सकता है। तो इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन? थर्ड ऑप्शन भी दिया गया है, एक फाइल फोल्डरों को स्टोर कर सकती है। डी ऑप्शन में दिया है किसी फोल्डर में विभिन्न फाइलें भिन्न भिन्न आकार की हो सकती हैं। तो इसका जो हमारा सही आंसर होगा वो हो जाएगा सी नंबर का कि एक फाइल फोल्डरों को स्टोर कर सकती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा फाइल सिस्टम नहीं है? FAT, FAT twelve, FAT thirty two, N T F S. तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा फैट, कोई फाइल सिस्टम नहीं है, बाकी ये तीनों फाइल सिस्टम है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है, निम्नलिखित में से कौन सी डॉस कमांड या फोल्डर में उपस्थित फाइलों और फोल्डरों की लिस्ट दिखाती है? डिस्प्ले फाइल, डी I R और डायरेक्टरी। तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा डी I R क्या होती है? डॉस कमांड में फोल्डरों की उपस्थिति और फाइलों और फोल्डरों की लिस्ट को दिखाती है। अगले क्वेश्चन में दिए हैं, इसमें मैचिंग करनी है तो ऑप्शन पढ़ते हैं हम अपने C L S, FAT, J P E G, file system, image file format, screen साफ करता है। तो इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? बी ऑप्शन इसका हमारा सही हो जाएगा कि पहले की मैचिंग थर्ड से होती है, सेकंड की ए से और थर्ड की वी से।
चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि सत्य और असत्य कथन का चयन करें। कोई फोल्डर किसी अन्य फोल्डर के अंदर नहीं बनाया जा सकता है, किसी फाइल को रीड ओनली फाइल बनाया जा सकता है। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन में कि पहला गलत है, सेकंड सही है। चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा फाइल विकल्प नए वर्ड डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है? ओपन, रीसेंट, ओपन, न्यू या फिर सेव। तो इसका हमारा आंसर है कौन सा? न्यू। वर्ड डॉक्यूमेंट विंडो को मैक्सिमाइज या रीस्टोर करने का कीबोर्ड शॉर्टकट की क्या होता है? Control plus F ten, alt plus F ten, control plus F twelve, alt plus F twelve. तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व। ये मिनिमाइज और रीस्टोर करने के लिए यूज की जाती है शॉर्टकट की। वर्ड डॉक्यूमेंट के अंत में स्थित नोट को क्या कहते हैं? फुटनोट, एंड नोट, रेफरेंस या बिब्लियोग्राफी। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या? एंड नोट जिसको बोला जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सामान्य टेक्स्ट की लाइन से थोड़ा ऊपर लिखे जाने वाले अंक, अक्षर या संकेत को क्या कहा जाता है? हेडर, सबस्क्रिप्ट, सुपरस्क्रिप्ट या फिर ड्रॉप कैप। तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन में सुपरस्क्रिप्ट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी डॉक्यूमेंट में पैराग्राफ की पहली लाइन के नीचे ड्रॉप हुए बड़े पहले अक्षर को क्या कहा जाता है? इंटेंट, हाइफन या फिर ड्रॉप कैप या फिर मार्जिन। तो इसका हमारा सही आंसर होगा क्या? ड्रॉप कैप कहा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि निम्नलिखित में से क्या एक सॉफ्टवेयर हो सकता है? सिस्टम बस, फायरवॉल, हब या मॉडेम्स। तो इसका आंसर हो जाएगा फायरवॉल, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। एक्सेल वर्कबुक एक्सटेंशन के साथ स्टोर किया जा सकता है dot P D F, dot X L X, dot X L S या dot X L S X और डी में दिया है dot X L S P. तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या? C option dot X L S. चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट को एडिट करने की प्रक्रिया में तैयार किए हुए डॉक्यूमेंट को अच्छी तरह से पढ़ना और फिर उनमें शामिल करना, त्रुटियों को ठीक करना, इसे प्रिंट करना, इसे सेव करना या डिलीट करना। इसका आंसर हो जाएगा हमारा डॉक्यूमेंट को एडिट करने की प्रक्रिया में तैयार किया हुआ डॉक्यूमेंट को अच्छी तरह से पढ़ना, फिर उसे त्रुटियों को ठीक करना। इसी के साथ साथ दोस्तों आज की क्लास भी होती है हमारी समाप्त। मिलते हैं हम कल अपने इसी समय इसी टाइम पर। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।